आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन हमसे बोल रहा है an object 10 centimetre tall is placed on the principal axis of a concave lens of focal length 10 centimeter at a distance of 50 centimeter from it. तो सारी इंफॉर्मेशन लिखते हैं। ऑब्जेक्ट की हाइट 10 सेंटीमीटर से, साइन आएगा पॉजिटिव क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर कोई भी चीज़ रखते हैं तो पॉजिटिव साइन लिया जाता है और नीचे रखते हैं तो नेगेटिव। ठीक है, हम नॉर्मली ऑब्जेक्ट्स को ऊपर की तरफ ही रखते हैं, इसीलिए concave लेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उसका जो focal लेंथ होता है वो हमें दे रखा है क्या, ऑफ focal लेंथ 10 सेंटीमीटर ही है। focal लेंथ हमें दे रखा है 10 सेंटीमीटर्स, लेकिन ये जो focal लेंथ है, अब ध्यान रखना ये साइन कौन सा लेगा, ये लेगा नेगेटिव साइन, क्योंकि concave लेंस जो है उसका फोकस लेफ्ट साइड पे लाई करता है और लेफ्ट साइड पे साइन कन्वेंशन बोलता है सारे डिस्टेंसेस नेगेटिव आने चाहिए। और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमें दे रखा है 15 centimetre from it, 15 centimetre. Object भी लेफ्ट साइड पे रखते हैं इसीलिए ये भी नेगेटिव साइन। हमें पोजीशन नेचर ऑफ इमेज बतानी है और फिर रे डायग्राम बनाना है। तो बेसिकली सबसे पहले मुझे v कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो 1 by v minus one by u is equal to one by f, ये होता है हमारे पास लेंस फार्मूला। इसी को अप्लाई करते हैं तो यहाँ से 1 by v is equal to one by f plus one by u हो गया है। तो यहाँ से 1 by v is equal to one by minus ten plus one by minus fifteen हो गया। दोनों का एलसीएम ले लोगे तो यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, बेसिकली दोनों का एलसीएम लोगे तो नीचे आएगा आपके पास थर्टी, इधर हो गया थ्री, इधर हो गया टू। ठीक है, ये आ जाएगा, ये हो गया minus five by thirty which makes it minus one by six. तो v की वैल्यू आ गई माइनस सिक्स सेंटीमीटर्स। ठीक है, तो ये हमें पता चल गया पोजीशन ऑफ इमेज। अब ये जो इमेज है नेगेटिव साइन के साथ आ रहा है, मतलब लेफ्ट साइड पे ही कहीं बन रहा होगा। अगर इमेज लेफ्ट साइड पे बनती है तो वो पक्का वर्चुअल बनती है। ठीक है, किसके केस में, लेंसेज के केस में, और वर्चुअल इमेज हमेशा इरेक्ट भी देखने को मिलती है। ठीक है, अच्छा, और, और क्या बताना है हमें, पोजीशन बतानी थी, हमें नेचर बताना था और अब इसका रे डायग्राम बनाना है। तो ठीक है यार, एक काम करते हैं, इसका रे डायग्राम बना के देख लेते हैं जल्दी से। तो रे डायग्राम के लिए सबसे पहले हम एक concave लेंस ड्रॉ कर लेते हैं। लेट्स से ये हमारे पास एक concave लेंस हो गई। ठीक है, और इस concave लेंस में ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, ये ऑप्टिकल सेंटर हो गया, यहाँ कहीं इसका फोकस हो गया, यहाँ कहीं इसका टू एफ हो गया। एक फोकस इस तरफ बना लेता हूँ मैं, इसको एफ टू बोल देता हूँ, इसको टू एफ टू बोल देता हूँ, इनको एफ वन एफ वन बोलता हूँ। ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है at a distance of 15 centimetre, focus था 10 पे। तो क्लियरली ये वाला जो डिस्टेंस होगा, इतना डिस्टेंस ये आपका 10 है और ऑब्जेक्ट रखा है थोड़ा सा पीछे, राइट, ऑब्जेक्ट रखा है 15 पे, तो मेरा ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ रखा होगा, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट प्लेस कर देते हैं। अब कुछ लाइट रेस इंसिडेंट करवाते हैं। पहली लाइट रे हमने पैरेलल इंसिडेंट करवाई। पैरेलल लाइट रे इंसिडेंट होती है तो ये कुछ इस तरीके से डेविएट होती है कि इसको पीछे एक्सटेंड करोगे तो ये फोकस में मिलेगी और हम दूसरी लाइट रे बनाते हैं जो कि ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है, ठीक है, और ये बिना किसी डेविएशन के आगे निकल जाती है, राइट। इन दोनों का इमेज फॉर्मेशन आप देख सकते हो कहाँ हो रहा है, इस पॉइंट के इन, इनका इमेज फॉर्मेशन हो रहा है। इमेज डिस्टेंस कितना होगा, सिक्स होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस हमने ऊपर ही कैलकुलेट किया हुआ है। और ये छोटा इमेज बन रहा है, क्लियरली आप देख सकते हो, मतलब डिमिनिश्ड इमेज बन रहा है, इरेक्ट बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है, क्योंकि एक्चुअली ये दोनों रेस आफ्टर रिफ्रैक्शन कभी मीट नहीं कर रही, बस हमें लग रहा है पीछे कहीं अपीयर कर रहा है मीट करते हुए, ठीक है। तो ये हमने रे डायग्राम भी बना लिया और इसके साथ हम इस पूरे क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए हैं। आई होप आपको भी क्वेश्चन अच्छी तरह समझ आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।